क्या कहता है विज्ञान? वास्तुशास्त्रों के अलावा विज्ञान में भी लौंग और कपूर जलाने को अच्छा माना गया है। विज्ञान कहता है कि घर में लौंग और कपूर जलाने से घर की वायु शुद्ध होती है। लौंग और कपूर की सुगंध से घर के सारे बैक्टीरिया खत्म हो जाते हैं, जिससे धरती पर रहने वाले इंसानों के साथ साथ जानवरों को भी लाभ मिलता है। अक्सर पूछे जाने वाले प्रश्न। 1. लौंग और कपूर से घर की शुद्धि कैसे हो सकती है? वास्तुशास्त्रों के अनुसार लौंग और कपूर से घर की शुद्धि करने के लिए उनको एक साथ किसी बर्तन में रखकर उन्हें जला दें और घर के सभी कोनों में घुमा दें, जिससे घर पूरी तरह शुद्ध हो जाएगा। 2. हफ्ते में कितनी बार और किस समय लौंग और कपूर जलाना चाहिए? हफ्ते में 2 बार लौंग और कपूर जलाना ही चाहिए। अगर किसी के पास समय है तो इसको रोज जला सकते हैं। इसे जलाने का कोई निश्चित समय नहीं है। इसे दिन में किसी भी समय और रात में सोने से पहले जलाना चाहिए, इससे फायदा मिलेगा। 3. क्या कपूर जलाने से बीमारियां भी खत्म हो जाती हैं? वास्तुशास्त्रों के अनुसार कपूर की सुगंधी से शरीर शुद्ध होता है। इसकी सुगंध से ज्यादातर रोगों का खात्मा होता है। 4. कपूर में लौंग डालकर क्यों जलाया जाता है? इससे घर में शांति रहती है, परिवार के लोग आपस में मिलजुल कर रहते हैं और नकारात्मक ऊर्जा का नाश होता है। घर के सारे काम बनने लगते हैं। 5. लौंग और कपूर को जलाने की क्या मात्रा होनी चाहिए? लौंग और कपूर को जलाने के लिए एक कटोरी या किसी मिट्टी के बर्तन में 11 लौंग लेकर उसमें 7 कपूर के टुकड़े डाल के जलाना चाहिए।